हेलो, बोलिए। What? Oh my God. मतलब जितने भी लोग मिस हुए हैं उन्हें ऐसे ही मारा है ना? It's disgusting. Don't worry sir, मेरा शक एक बार सही होने के बाद वो किलर जहां भी हो मुझसे बच नहीं सकता। Thank you.
Hello hello, कौन बोल रहा है?
Hello सर, मैं हूं सर।
कौन हो तुम?
सर मैं हूं बेवड़ा बीरू।
हाँ वीरू बोलो।
सर, मुंबई गैंग और चेन्नई गैंग एक जगह मिलने वाले हैं, काले पत्थर वाले पहाड़ के पास।
कहाँ? पक्का इंफॉर्मेशन है ना?
दारू की कसम साहब।
ठीक है, मैं देख लूंगा। आज तो इनको सबक सिखा कर ही रहूंगा।
चलो।
तुम वहां से फॉलो करो।
जाओ।
Shit!
Sindura के हाथ से खूनी बच निकला है।
लेकिन क्या वो उसे जीने देगा गुरुजी?
अरे बेवकूफ, सिंदूरा की आंखों में देखने से ही हर बार हारने की रोशनी दिखाई देती है। उसकी हार ही नहीं है। आज रात महालय की अमावस्या है। खूनियों को, तांत्रिकों को फायदा है, इसलिए आज दिन ढलने तक खूनी का पता नहीं चला तो समझ जाओ सिंदूरा की जान को खतरा हो जाएगा। शैतान।
Come on, move. Stop!
रुको, कुछ मत खाओ, रुक जाओ, कुछ मत खाओ, रुक जाओ, छोड़ दो, कुछ मत खाओ यहाँ पे, छोड़ दो, मैंने कहा ना।
Stop it! कोई कुछ मत खाना। Stop! रुक जाइए। कमीने, क्या बना रहा है तू? हाँ, क्या बनाकर डालता है? हाँ? बता, बिरयानी में कौन सा मांस डालकर बना रहा है तू? हाँ, बोल। अब चुप क्यों है? बता ना, बोल, बोल, बता, जल्दी बता।
अरे क्या हुआ बेटी, तुम ये क्या कर रही हो?
तुम इंसान हो या जानवर हो?
हाँ?
लोगों को खिलाने के लिए इंसानी मांस ही मिला तुमको?
इंसानी मांस?
क्या नाटक कर रहा है तू? तुझे तो छोड़।
ए, मत मारो, मत मारो, मत मारो, मत मारो। नहीं, उन्हें मत मारिए, मैं बताता हूं।
हाँ?
वो कुछ नहीं जानते, ये सब कुछ मैंने किया है, सबका खून मैंने ही किया है।
ए, ए, ए!
हाँ साहब,
चुप रहा तू। साहब साहब कहकर चूल्हे के पास रहकर ये क्या कर दिया तूने? एक जंगली जानवर भी इंसान को इस तरह से मारकर नहीं खाता। तू तो उन जानवरों से भी गया गुजरा है। छी!
गलती इसकी नहीं है, मेरी है। इसकी जो भी सजा हो वो मुझे मिलनी चाहिए। लाशों को नोच कर खाने वाले को लाकर सगे बेटे की तरह पाल कर बड़ा करने के लिए मुझे मारना चाहिए, मुझे मुझे।
What? लाशों को नोच के खाने वाला?
हाँ बेटी, अपने माँ बाप के अंतिम संस्कार के लिए काशी गया था तो वहां इसे देखा। बचपन में ही आधा जले हुए लाशों को नोच कर खाता देख मेरा मन पिघल गया। ये अनाथ अघोरियों के साथ मिलकर ऐसा बना होगा ये समझकर इसे किसी भी तरह इंसान बनाने की कोशिश की, लेकिन अब मुझे पता चला है राक्षस कभी इंसान नहीं बन सकते। बचपन से लगी हुई आदत इतनी आसानी से नहीं जाती। अरे इतना बड़ा पाप क्यों किया तूने? क्या कमी की थी मैंने? क्या कमी की थी मैंने? हाँ, बोल।
आपको कोई कमी ना हो इसीलिए किया है साहब। ये सब मैंने जानबूझ के नहीं किया है साहब। वो दुबई रानी ढाबा खोलने के बाद अपने हालात का दिवाला निकल गया था, तो आपकी परेशानियों को देखकर मैं बहुत परेशान हो गया था। मैं मर जाना चाहता था। ऐसे समय में कुछ लोग उस दिन आए, मटन बिरयानी का ऑर्डर देकर पीने बैठ गए।
अरे जल्दी आया
मटन
जल्दी ला।
अरे बोला ना ला।
मटन मटन ला।
ए जल्दी से जा, जाकर बना कर ला।
अरे जल्दी लेकर आ। जल्दी ला भाई, जल्दी ला।
अरे रख रख। बढ़िया है।
वाकई मटन बहुत अच्छा है यार। अरे और लेके आ भाई।
ला रे और ला। ला ले पैसा ले।
ये ले।
रख।
चल भाई और ऐश कर, रख ले रख ले रख ले रख ले,
चल रख ऐश कर, चल। मजा कर।
साहब ये पैसे ज्यादा है।
ऐश कर।
ले जा जा जा, रख ले रख ले।
वैसे उस खाने की आदत गिरने के बाद वही चाहिए कहकर रोज आकर मुझसे झगड़ा करते थे। उसके बजाय सादा मटन कितना भी अच्छा बनाऊं वो सब उनको पसंद नहीं आता था।
इधर आ रहे।
हैं? क्या हुआ साहब?
क्या बिरयानी है रे? सही बिरयानी नहीं है। परसों बनाया था वैसी बिरयानी ला। जा जल्दी लेकर आ बिरयानी,
उसमें टाइम लगेगा सर।
ए शिवा, उन लोगों को क्या चाहिए ला के दे।
जा जल्दी जल्दी आ।
जा लेके आ जल्दी जा।
कम चल रहा है।
तभी मैंने ठान लिया कि एक अनाथ को पाल पोस कर बड़ा करने वाले साहब के लिए मुझे कुछ ना कुछ तो जरूर करना ही पड़ेगा। हैं? हैं?
मैंने अपने अंदर के सोए हुए अघोरी को जगा दिया और मैंने शुरू कर दिया इंसानों को मारना।
तुम हो?
ऐसे कठिन हालातों में लाशों को मैं काट कर 3 दिन तक बिरयानी बनाता रहा, लेकिन हमेशा साथ रहने वाले गांव वालों को कभी कुछ नहीं करता था। नए नए आए हुए ऑफिसर्स आसानी से मिल जाते थे। मैंने बहुत बदलने की कोशिश की, लेकिन एक बार खाने के बाद कोई भी मानता नहीं था।
यस, कैनिबलिज्म मतलब मैन ईटिंग। इंसान ही क्या, अगर जंगल के शेर भी नरभक्षी बन जाएं तो दूसरे जानवरों को नहीं मारते, चाहे जितने भी दिन हो इंसानों को ही मारकर खाते हैं। Human flesh is addicted food, at the same time it is a very strong drug. इसीलिए उस दिन उसको खाते ही मेरे डैडी आराम से सो गए थे।
मैंने कोई जानबूझकर तुम्हारे पिता को।
Shut up! इंसान होकर इंसान को खाते हो? किस सदी में है हम? तुझे बचपन से आदत है ना, इसीलिए तुझे कॉमन लगा होगा। मुझे तो सोच के भी घिन आ रही है। तुझ जैसे लोगों का इस समाज में जिंदा रहना बहुत ही खतरनाक है। खाने की उनको आदत लग गई है और इंसानों को मारने की तुझे। Take him into custody.
Heartily congratulations Sindura, you did a wonderful job.
Thank you sir.
Gemologist बन के हमारे साथ रहते हुए अपने ऑपरेशन में सफलता हासिल करने के साथ गांव वालों की मदद हमें दिलाकर तुमने हमारी बहुत मदद की है।
मैंने तो अपना फर्ज निभाया है सर।
Many many thanks.
किलर को तो मैंने पकड़ लिया, लेकिन हमारे ही ग्रुप के कुछ लोग मिस हो गए, ये सोचकर बहुत बुरा लग रहा है।
सॉरी मैडम, आप कौन है जाने बिना आपके ऑर्डर फॉलो नहीं किए।
It's okay mister Devdas, फिर भी आपकी ड्यूटी में आपके सुपीरियर्स के अलावा किसी की बात न मानने वाले सिंसियर ऑफिसर हैं ना आप तो।
<laughs> मैडम सॉरी कहने के बाद भी आप मानी नहीं लगता है।
<laughs> ओके, मजाक कर रही हूँ। इन लोगों का ख्याल रखना।
Sure madam.
और हाँ, वो हमेशा मस्ती करने वाले बालू राजा कहीं दिखाई नहीं दे रहे।
अब कहाँ के बालू राजा मैडम, क्लास मास कह के होशियारी करके आपको बहुत फंसाने की कोशिश की दोनों ने, लेकिन आप स्पेशल ऑफिसर हो जान करके वो कब का भाग गए। <laughs>
Sindura, Shiva ये सारे खून कर रहा है, ये तुम्हें कैसे पता चला?
एक के बाद एक खून होते जा रहे थे और मैं ये सोच रही थी कि ये सब कौन कर रहा है। तभी मेरी कुलीग स्टेला का खून हो गया। खूनी का नाम एस से स्टार्ट होता है, ये क्लू मिलने पर आखिर खूनी है कौन? शंकर भाई, स्मगलर्स, शिवा, ऐसे ही एस से स्टार्ट होने वाले लोगों के बारे में सोच ही रही थी कि एक दिन मेरे डैडी की हेल्थ में बदलाव आया। उसकी वजह शंकर भाई के ढाबे का फूड ही है, ये सस्पेक्ट करके मैंने चुपचाप से शंकर भाई के ढाबे से बिरयानी के कुछ पीस निकाल लिए और वो लैब टेस्ट के लिए भेज दिए। उन टेस्ट के रिजल्ट आने के बाद बॉस ने मुझे फोन किया।
Sindura, अभी फॉरेंसिक रिपोर्ट मेरे सामने है। What you are expecting is correct. तुमने भेजे हुए सैंपल्स को एनालिसिस किया। That dish was cooked with the human flesh.
What?
इतना ही नहीं, तुमने इतने कॉन्फिडेंस से अपने मेंबर्स का डीएनए रिपोर्ट मिलाकर देखा तो रिसेंटली मिस हुए जर्नलिस्ट जेम्स के डीएनए रिपोर्ट से तुमने भेजे हुए सैंपल बिल्कुल टैली हो रहे हैं।
Oh my God! मेरे बॉस का फोन आने के बाद किलर को पकड़ने के मामले में कहीं मुझे कंफ्यूज ना कर दें, इसलिए मैंने देवदास जी को स्मगलर्स की तरफ भेज दिया। उसी वक्त किलर को मैं और स्मगलर्स को देवदास जी पकड़े, ऐसा मैंने प्लान किया था।
Thank you madam. Smugglers के हाथों, किलर्स के हाथों हम सबको बचाने के लिए आपको जरूर पार्टी देंगे हम।
ओह!
तो फिर आज शाम को आप सबको पार्टी शंकर भाई के ढाबे पे।
कहाँ?
हाँ?